दोस्तों आज के करनडफस के वीडियो को एक नई एनरजी, नए उर्सा और नई खुशी के साथ में सुरू करते हैं देखें आज का सबसे पहला कुशन बना है देखो हाल ही में COVID-19 की वज़े से बहुत सारे लोग दिल्ली और मुंबाई जैसे सहरों को छोड़ कर अपने छोटे-छोटे सहरों को बापस आ चुके हैं तो उस केस में क्या हुआ है कि अचानक से उनकी सैलरी आना बंद हो गई है बहुत सारे लोगों ने जॉब को भी छोड़ दिया है जिस वज़े से उनकी सैलरी आना बंद हो गई है लेकिन उन लोगों ने जो EMI ले रखा था या फिर उनको किसी को चेक के द्वारा पैसा देना था तो उस केस में उनके पास में पैसे का जो सौटेज है उसको दूर करने के लिए हाल ही में एक योजना की सुरुआत करी गई है कोशन क्या बनेगा कि हाल ही में किस बैंक ने सैलरी खाता धारकों के लिए इंस्टा फ्लेक्सी कैस सुविदा की सुरुआत कर दी है तो इसका राइड एंसर हो जाएगा option number B private sector का सबसे अच्छे बैंकों में से एक ICICI बैंक ने इस योजना की सुरुआत करी है अब इसके बारे में अच्छे से समझ देना इसमें क्या कहना चाहरा है इसमें देखो इसका नाम है इंस्टा मतलब तुरंट फ्लेक्सी कैस मतलब कैस में आपको पैसा मिल जाएगा और फ्लेक्सी का मतलब होता है कि छोटे-छोटे amount में ठीक है ये सुविदा किसके लिए है ये सुविदा basically ICICI bank के जो salary खाता दा रहा है यानि कि जिनको company से salary मिल रही थी हर महीने उनकी salary आती है सिर्फ वही लोग इस सुविदा का फायदा उठा सकते हैं आप इसमें देखो इसका मतलब हो इंस्ता यानि कि तुरंट में आपको एक cash दे दिया जाएगा जिस cash का इस्तिमाल आप अपनी EMI को फिल्फिल करने में या फिर overdraft के case में कर सकते हैं तो यह ICICI bank के दोरा दिया गया offer है जिसमें कि आप इसका एक photo भी देख सकते हैं जिसमें लिखा है salary account ग्रहाको को मिलेगा ICICI bank का Instaflexi cash ठीक है साथी साथ में इसकी और भी चीज जानते हैं जैसे कि यह पूरी तरीकी से digital सुविदा है यानि कि आप इसको online ही apply कर सकते हैं वहीं पर आपको इसका approval भी मिल जाएगा साथी साथ में इसका उप्योग आप check bounce होने में या फिर मासिक जो EMI आपकी जा रही है उसके लिए कर सकते हैं साथी साथ में आपको बता दूँ कि जब आप इस scheme के लिए apply करोगे तो मात्र 48 hours में आपको इसकी मंजूरी प्रदान कर दी जाएगी और इसकी जो amount है उसका आप इस्तिमाल कर सकते हैं चुकि दोस्तों ये question जुड़ा हुआ है ICICI bank से इस बज़े से उसके बारे में जान लेते हैं इस समय ICICI bank के जो MD और CEO हैं वो है संदीब बक्सी इस bank का establishment हुआ था 1994 में और सबसे ज़्यदा जो चीज पूछी जाती है कि इसका headquarter कहां पर इस्तित है तो इसका जो headquarter है ये Mumbai महराष्टरा में इस्तित है तो ये तिनी सारी चीज़े आपको एक question में अगर समझ ली तो आपको कोई भी doubt नहीं रहेगा आगे चलते हैं current office के दूसरे question की तरफ दूसरा question मनेगा यहां पर कि हाल ही में एक देश है जिसका नाव है Philippines Philippines में भारत के अगले राजदूत कौन बनाए गया है तो answer हो जाएगा जैदीप मजूमदार option number A से हो जाएगा हाल ही में जैदीप मजूमदार क फिलिपीन्स देश में भारत का अगला राजदूत बनाए गया है तो option number A will be the right answer so guys यहां पर आप इनका फोटो भी देख सकते हैं जैदीप मजूमदार का जिनको ही हाल ही में फिलिपीन्स का में भारत का अगला राजदूत बनाए गया है फिलिपीन्स के बारे में चान लेते हैं फिलिपीन्स की जो capital है वो है Manila SSC में ये चीज़ कई बार पूछी गई है फिलिपीन्स की capital Manila है इसकी मुद्रा है peso और वहां के जो president है उनका नाम है Rodrigo Duterte ये उनका नाम है साती सात में Philippines वर्ड के मैप में कहां पर रिस्ते था इसको भी देख लेते हैं यहां पर हम लोग देखेंगे पूरे वर्ड का मैप आपको देख रहा है इस तरफ आपको यह भारत देख रहा होगा और उसके नीचे तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर यह जो red color से आपको देश दिख रहा है यह है Philippines जिसके ही नए राजदूत बनाए गए है option number 8 जैदीप मजूमदार दोस्तों आप लोगों से एक माफी चाहूंगा कल की डेट में जिन लोगों ने भी पिछले 3 महीने के करनारफस यानि की मार्च अप्रावल मही का payment करने जा रहे थे तो कल इसमें system busy होने की वज़े से जादा लोग के एक साथ payment करते हैं तो उसमें तोड़ा सा system slow हो जाता है जिस वज़े से लगबग 200 लोगों का मैंने देखा था payment successful नहीं हो पाए था तो जिन लोगों का payment कल successful नहीं हो पाए था वो आज payment कर सकते हैं anytime आपको कोई doubt हो तो वीडियो के description में मेरी email id और mobile number दिया है अगर आपको payment के बाद में PDF लेने में कोई problem आ रही है समझ नहीं आ रहा है तो आप मुझे directly call भी कर सकते हैं तो जिन लोगों नहीं लिया है वो जाकर इसको ले सकते हैं जिसमें की March, April और माई का current पस आपको discount पर को दिया जा रहा है Link वीडियो के description में हैं अगला question यहां पर बनेगा कि हाल ही में किस पुरसकार को किस पुरसकार को Asia के noble पुरसकार के संस्क्रण के रूप में जाना जाता है नॉबल पूरसकार के बाद में आप सभी लोग जानते हैं बस यहाँ पर रिवताना है कि Istia का नॉबल पूरसकार किसे कहा जाता है तो answer हो जाएगा Raymond Maxx से पूरसकार option नमर 20 हो जाएगा कि Raymond Maxx से पूरसकार जो है इसको ही ऌपल पूरसकार के Asia के Novel पुरसकार के रूप में जाना जाता है चुकि दोस्तों इस समय COVID-19 चल रहा है इस वज़े से ये जो Raymond Max से पुरसकार है इस बार इसको पोस्टमोन कर दिया गया है मतलब इस बार इसको पोस्टमोन कर दिया गया है इस वज़े से इस समय ये चर्चा में चल रहा है otherwise किसी न किसी का नाम यहाँ पर अनौस कर दिया किया होता तो Raymond Max से ये जो अवार्ड है इसके बारे में जान लेते हैं कि लगबग 60 साल की अवदी में ये तीसरी बार इसको पोस्टमोन किया गया है साथी साथ में ये फिलिपीन्स के जो तीसरे प्रेसिडेंट है जिनका नाम है Raymond Max से उन्हीं के नाम पर इस पुरसकार की सुरवात करी गई थी और फिलिपीन्स देश के बारे में संयोग से हम लोगों ने आज ही डिटेल में पढ़ा है इसका मैप भी हम लोग देख चुके हैं तो फिलिपीन्स के ही प्रेसिडेंट अब ये वाला कोस्टन है इसको अलग से पूछ सकता है अब इसको ये मैं सोचना की सार आपने ये भी कोस्टन नहीं करा है मैं देखो SSC में ये कोस्टन पूछा जा चुका है और आपको बता दूँ कि जितने भी मैं पॉइंट्स करवाता हूं किसी भी कोस्टन के नीचे वो अपने आप में कोस्टन बन जाते हैं इस बज़े से कोस्टन तो करना ही है जितने भी फैक्ट्स आपको बता रहा हूं वो भी अपने आप में कोस्टन से है तो फिलिपीन्स के तीसरे जो प्रेसिडेंट है उनके नाम पर ही ये इस अवाड का नाम रखा गया था और सबसे पहले अगर आपसे कोई पूछे इस अवाड को कब दिया गया है तो 1958 में सबसे पहली बार इस अवाड को डिस्ट्रिब्यूट किया गया था जो लोग दिल्ली NCR में रह रहे हैं वो लोग मदर डेरी के बारे में अच्छे से जानते होंगे मदर डेरी की एक साखा होती है जिसको सफल के नाम से जानते हैं जहां पर आपको ताजे फल और सबजिया मिलते हैं मदर डेरी में आपको दूद मिल जाता है और मदर डेरी की ही एक साखा है जिसको सफल के नाम से जानते हैं वहाँ पर आपको ताजे फल और सब्जिया मिलते हैं, तो हाल ही में Mother Dairy की जो साखा है सफल, उसने ताजे फलों और सब्जियों को Home Delivery के लिए किस कंपनी के साथ में साजेदारी करी है, तो इसका Right Answer हो जाएगा, Option No. B, Jometo Will Be The Right Answer. ठीक है, तो यहाँ पर Option No. B सही हो जाएगा, Jometo Will Be The Right Answer. दोस्तो जब मैं दिल्ली NCR में था, उसमें हम लोग भी Mother Dairy की जो सफल वाली साखा है, इसी सही कभी-कभी वेजिटेबल्स और फ्रूट्स गिया करते थे, चुकि इसमें COVID-19 चल रहा है, इस बज़े से सोसल डिस्टेंसिंग को फॉलो करते हुए, Jometo के साथ में इसने एक साजे तारी करी है, जिसमें कि आप घर बैठे, फ्रूट्स और सब्जियों के डिलीवरी ले सकते हैं, आगे चलते हैं, कुशन मनेगा, करनडफस का अगला कुशन मनेगा, कि अमेरिकी आंत्रिच एजेंसी, नासा ने हाल ही में पहली बार, किस महिला को, इस पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया है, तो आंसर देखो क्या हो जाएगा, कैथी सुल्विन नहीं होगा, इसका तो हम लोगों ने अभी रिसेंट में कोशन पढ़ा था, एलक्सा हेल नहीं होगा, कैथी लिवडर्स, इसका राइट एंसर हो जाएगा, तो कैथी लिवडर्स जो है, हाल ही में नासा की पहली महिला, इस स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम उनकी प्रमुक बनाई गई है, तो कैथी लिवडर्स का फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिनको ही इस पोजीशन पर पहली बार किसी महिला को इस पोजीशन पर बैठाया गया है, तो यह कैथी लिवडर्स का फोटो देख सकते हैं, जो की नासा में एम्प्लॉई हैं, साथी साथ में दूस्तों आपको बता दूँ, यहाँ पर एक नाम मैंने इस्तेमाल किया है कैथी सुल्विन, आपको याद है कैथी सुल्विन कौन है, अभी हम लोगों ने लाश्ट वी के कोशन किया था, जिसमें मैंने आपको बता था, कि प्रत्वी के सबसे निचले पॉइंट पर जाने वाली दुनिया की पहली मैला कौन बनी है, कैथी सुल्विन, उन्हों ने ही दुनिया के सबसे निचले पॉइंट क्यानी की चैलेंजर डीप में, मारियाना ट्रेंज की चैलेंडर डीप में जाने का रिकॉर्ड बनाया है, जो कि पूरी दुनिया की पहली ऐसी मैला थी, जिनों ने इस पॉइंट पर पहुँची है, और कैथी लिवडर्स कौन है, जिसके बारे में अभी हम बता चुके हैं, चलते हैं अगले कुशन की तरफ, उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिकुष्ट करते हैं, कि इस कंटेंड को बनाने में बहुत महनेत लगती हैं, आप सभी लोगों से रिकुष्ट है, आपका जो लाइक और सेयर है, सिर्फ और सिर्फ उसी से हमें पता चलता है, कि आपको वीडियो पसंद आ रही है, इस वीडियो को और हमें सपोर्ट करना चाते हैं, कि 20 वर्स की एथलीट जिनका नाम है हीमादास को असम सरकार ने खेल मंतराले की सिफारिस से किस पुरस्कार के लिए नामित किया गया है, तो हाल ही में इनको जो नामित किया गया है, वो किया गया है, खेल रत्न के लिए, तो option number C will be the right answer, हाल ही में असम सरकार ने खेल मंतराले की सिफारिसों से, इनको खेल रत्न के लिए नामित किया है, तो हीमादास का photo देख सकते हैं, साथी साथ में कई बार ये भी पूछा जाता है, कि हीमादास किस राज्य से विलाउं करती हैं, साथी साथ में अभी कुछ दिनों पहले मैंने आपको ये भी पिताए था, कि हीमादास के लाबा इसमें क्रिकेटर रोहिस सर्मा को भी नामित किया गया है, नीरज चोपड़ा जो कि एक जैवलिन थ्रोवर हैं, उनको भी नामित किया गया है, विनेस फॉगाट जो की रैसलर हैं, उनको किया गया है, मनीका बत्रा टेबिल टेनिस उनको किया गया है, रानी रामपाल इनको भी नामित हाल ही में किया गया है, तो ये सबी नाम आपको याद रखने हैं, एक्जाम के पॉइंट अप यू से, आगे चलते हैं दोस्तो, CurrentFS के next question में बनेगा कि केंदर सरकार ने सिचाई योजना के अंतरगार per drop more crop, per drop more crop, फिर से समझदा, per drop यानि कि एक बूंद, बूंद ऐसी होती है हम लोगों की, इस तरीके से, per drop, per drop more crop, यानि कि एक एक बूंद से ज़्यादा crop, ज़्यादा फसल की उत्पत्ती, चालू वित्वर्स में राजियों के लिए कितने करोण रुपए आवंटित किये हैं, तो यह जो योजना है, per drop more crop, इसके लिए सरकारने हाल ही में 4000 करोण, 4000 करोण रुपए आवंटित किये हैं, तो option number B will be the right answer, so guys, यहाँ पर आप इसका photo देख सकते हैं, इस scheme में क्या है, यह भी आपको बदा देता हूं, होता क्या है, कि किसान जब अपनी फसलों पर सिचाई करता है, तो उसको बहुत ज़दा पानी की आवशकता होती है, आप इसमें क्या होता है, कि जब भी एक्टिव तरीका होता है, जिसको drop method कहते हैं, इसमें क्या होता है, कि एक प्लास्टिक की पतली सी नली इस तरीके से पूरे खेत में बिछाई जाती है, लंबी-लंबी, और उसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, जब पानी इस तरीके से यह देख सकते हैं, जैसे कि हम ल ज़्यादा फसल की पैदावार की जा सकती है, इसी बज़े से सरकार ने इस चीज को ध्यान में रखते हुए, कम पानी वरबाद हो, इस बज़े से हाल ही में 4,000 करोण रुपए इसके लिए आवंटिद किये गए हैं, तो गाइस यहां पर ऑप्शन नमर 20 हो जाएगा कि 4,000 करोण विल भी दा राइड आंसर, अगला प्रस्ते हैं, किस बुक्तान बैंक ने MSME उद्योगों के लिए सुरक्षा सैलरी नामक एक नया वेतन खाता सुरू किया है, तो आंसर हो जाएगा MSME के लिए Airtel Payments Bank विल भी और Paytm Payments Bank का जिनको आपस में साजेदारी की तहित यह सैलरी एकाउंट खोला गया है, अब सबसे ज़दा important question आज का, question बना है कि प्रत्वी विज्ञान मंत्रालेक एक रिपोर्ट के अनुसार, भारत का आउसत तापमान सदी के अंत तक कितना बढ़ने का अनुमान है, तो अगर सदी के अंत तक की बात करी जाए, तो भारत का जो आउसत तापमान है, यह 4.4 degree Celsius, 4.4 degree Celsius बढ़ने का अनुमान यह आपर लगाया गया है, तो तापमान में ब्रदी जो है, यह एक अच्छा साइन नहीं है, ज़्यादा गर्मी पढ़ेगी, ज़्यादा आप देख रहे है, बहुत ज़्यादा heat produce हो रही है, बहुत गर्मी इस समय पढ़ रही है, और इस case में भी अगर आप पढ़ाई कर पा रहे हैं, तो विश्वास मानिए, आपके अंदर कोई बात है, जिस वज़े से आप इतनी मेहनित कर पा रहे हैं, बहुत इस समय सावधानी की ज़रत है, पानी पीते रहे हैं, क्योंकि प्रत्वी का तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है, प्रत्वी विज्ञान, मंत्राले की रिपोर्ट के अनुसार, भारत का आउसत तापमान, 1901 से 2018 के बीच में, लगबक कितने Celsius तक बढ़ गया है, तो अगर इस duration की बात करे जा है, तो इस duration में 0.7, 0.7 degree Celsius, इसका जो है temperature बढ़ चुका है, तो option number D will be the right answer, I hope आपको सारे questions बहुत अच्छे से समझ भाए होगे, अब इसका revision आपको करवा देते हैं, उससे पहले आप लोगों से request है, कि इस वीडियो को like कर दें, like जरूर कर दें, दोस्तों बहुत matter करता है हम लोगों क इसको share कर दें, अब मैं आपसे देखते हैं, आपको सारे question याद हुए नहीं, इसके लिए आपको फटा-फट quiz करवा देते हैं, सबसे पहला question, किस bank ने salary खातादार्कों को, insta flexi class, सुविदा की सुरुवाद करी है, जल्दी से इसका answer comment में लिख कर बताएंगे, ABCD में कौन answer सही हो जाएगा, so guys, आपको याद होना चाहिए, option number B, इसमें right answer करवाया था, उसके बाद में आप देखेंगे, अगला question था, कि Philippines में भारत के अगले राजदूत कौन मनाय गये हैं, so guys, right answer will be option number A, after this, next question will be, किस पुरसकार को Asia के nobel पुरसकार के रूप में भी जाना जाता है option number B, will be the right answer, उसके बाद में है, कि Mother Dairy की जो साखा होती है, सफल, उसने food और सबजी के delivery के लिए, किस company के साथ में साजेदारी करी है, so guys, right answer will be Jometo, option number B, will be the right answer, I hope आप लोगों ने सही से click किया होगा, उसके बाद में है, Space Flight Program, NASA के Space Flight Program की हाल ही में परमुक कौन बनाई गए हैं, option number C, will be the right answer, कैथी leaders, will be the right answer, हीमादास को हाल ही में किस पुरसकार के लिए नामित किया गया है, तो option number C, will be the right answer, इसके बाद में है, per drop, per more drop, इसके लिए सरकार ने कितना पैसा अवंटिट किया है, so guys, option number B, सही हो जागा, आई हो, आप सभी ने ABCD में से सही answer टिक किया होगा, MSME के लिए सुरक्षा salary किस ने सुरू किया है, Airtel Payments Bank will be the right answer, प्रत्वी विज्ञान मत्राले के अनुसार, भारत का औसर ताप्मान इस सदी के अंतों तक कितना बढ़ने का अनुवान लगाया गया है, so 4.4 degree Celsius, इसका right answer हो जाएगा, I hope आपको सारे questions सही होंगे, वीडियो को like करना ना बूले, प्रत्वी अनुसार,